तो देख सकते हैं, यहाप पर एक question दिया है, matrix A, तो इसका यहाप पर आप देखेंगे, तो A inverse find out हिया है, तो इतना method हम आराम से calculator में skip कर सकते हैं, तो देखते कैसे हैं, तो सबसे पहले mode 6, फिर 1, 3 into 3 के लिए 1, तो matrix A इसमें fill कर लेंगे, क्या है, 1, 2, minus 2, minus 1, 3, 0, 0, minus 2, 1, एक बाद चेक कर लेंगे, 1, 2, minus 2, minus 1, 3, 0, 0, minus 2, 1, एक बाद अपने matrix fill कर लिया न, तो आपका काम हो गया, फिर A चे फ्रेस कीजिए, फिर shift 4, अब matrix A fill किया था, इसलिए 3, matrix A type कर लिया, यहां पर आप ध्यान से देखेंगे, तो आपको X inverse का button मिलेगा, तो इस X inverse का button प्रेस कीजिए, तो आप देख सकते matrix inverse, यहां पर आगे है symbol, अब equal to प्रेस कीजिए, तो आपको मिल गया answer inverse का, जो किये, चेक कीजिए, correct आया, 3, 2, 6, 1, 1, 2, 2, 2, 5, ठीक है, correct आगे हमें answer, एक और चीजिए मैं आपको बताता हूँ, अगर आपको A raise to minus 2 find out करना है, तो कैसे find out करेंगे, simple method है, matrix A जो था, वह हमने calculator में पहले से fit करके रखा है, तो क्या करेंगे, हम लोग shift, 4, matrix A हमने पहले से fit करके रखा है, 3, matrix A inverse, multiply करेंगे, वापस matrix A inverse से है, फिर से matrix A inverse, matrix A inverse, multiply by matrix A inverse, equals to press करेंगे, तो हमें A minus 2 का answer, A raise to minus 2 का answer मिल जाएगा, तो यह आपर देख सकते हैं, उसका answer लिखता है, यह आपर, और अबर चल को subscribe कीजे, thank you.